हलो इस्टुडेंट्स, माइ डेम इस अजय गुनकर, वेल्कम तो आपर यूटू चैनल, यूटी पी स्कूल, टूटे आए मैं डिस्कस क्लास फोर्थ मैथ सब्जेट, चेप्टर नमबर वन, जिसका नाम है लार्ज नमबर, लार्ज नमबर के बरहें हम डिस्कस करेंगे, और क्लास फोर्थ में हमें फोर्डीजित का लार्जिस नमबर आपको पता होना चाहिए, और फोर्डीजित का इस्मालिस नमबर आपको पता होना चाहिए, इस शेफ्टर में केवल फोर्डीजित के नमबर के बारे में हम सीखेंगे, तो आप देख पा रहे होगे, कि एक आटो पार्ट होता है और इसे वर्ड भी लिकना है एक पार एक पार में भी नंबर है यू एम क्यू इसके बाद 1505 इस तरीके से नंबर है अगर आप उमट है तो अपने की स्कूल में अगर आपका एड़िसन है तो आपके पास बुक होगी उस बुक को आप देख सकते हैं उस इस च 9,522 यही बादा नंबर यहां पर लिखा है यह नंबर वाला पार्ट होता है इसके बाद वर्ड भी में कैसे लिता है कि 9,522 इसके बाद दूसरा नंबर है कि पार वाला था 1,505 इससे हम चाहिए लिखेंगे 1,505 अभी हमने आपको बताया कि 4 डिजित का लाजिस्ट नंब 4 डिजित का लाजिस्ट नंबर होता है कि 9,999 यहां पर लिखा हुआ है 4 डिजित लाजिस्ट नंबर और 4 डिजित इस्मॉलेस्ट नंबर क्या होता है 1,000 अब देख पार होगे 4 डिजित इस्मॉलेस्ट नंबर उमीद करता हूं कि वीडियो आपको समझना रहे होते और आप आप कमेंट करके जरूब गता है अब ध्यान से देखना कि यहाँ पे एक्सरसाइजिन करते हैं पहला कुस्चन है आपका राइट अफ फालोईग निवरल्स इन वर्ड इन नमबर को आपको वर्ड के फॉर्म में लिखना है तो देख पारे होगे 7906 इसको वर्ड के फॉर्म में लिखने के लिए 7906 यह लिखा हुआ है इसका एक्सर इसके बाद 4875 यह एक्सर इसका दो कोश्चन आपके लिए हैं वो इस वीडियो के कमेंटर ज़रूर लिखें कोश्चन नमर C और कोश्चन नमर D का एक्सर इसके बाद कोश्चन नमर 2 क्या कहता है राइट इंट फिगर राइट इंट फिगर का मतलब है वर्ड दी कोश्चन लिखा हुआ है उसके एक्सर फैंड आउट करता है तो आप उसे बुट्स में देखना वहाँ पे मिलेगे कोश्चन तो पैरा कोश्चन लिखा होगा वर्ड में यह मैं एंसर लिख दिया हूँ नमर के फोर्म में कि 2,410 इसके एंसर हो जाएगा वर्ड भी का लिखा होगा वाँ आप्टी कोश्चन में कि 5,712 इसके बाद थर्ड कोश्चन लिखा होगा कि 4 डिजिट लार्जेस्ट नमबर तो 9999 यानि 9999 इसका एंसर और होगा आपको 4 डिजिट का smallest नमबर जो 1000 है उमेद करता हूँ यह वीडियो आपको सबस्च में आए होगा यह फर्स लेक्चर है यानि फर्स पार्ट है इसका सेकेंड पार्ट आएगा तो इसमझे से इस चैनल को आप सस्क्राइब कर लो और वेल आइकन दबा लो ताकि नेस्ट पार्ट आपको आसानी से नोटिफिकेशन की फॉर्म में आपको मिल सब्येगा वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद ते युब